तो वेलकम dear students, मैं ajaz laddan फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे है prativyakti aay kya hai, यानी हमें prativyakti aay के बारे में बताना है। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पे जो आय है, आय का मतलब होता है इनकम। किसी व्यक्ति के कमाई को, इनकम को हम आय कहते हैं। और इससे पहले है प्रति व्यक्ति, तो प्रति व्यक्ति का मतलब हुआ हर व्यक्ति का, हर आदमी का आय यानी कमाई, इनकम, यानी प्रत्येक व्यक्ति के, हर व्यक्ति के आय को हम prativyakti aay कहेंगे। तो आइए इसको उत्तर में समझते हैं। यहाँ पे किसी राष्ट्र या देश के, राष्ट्र का मतलब देश ही होता है, तो किसी राष्ट्र या देश के प्रत्येक व्यक्ति के, प्रत्येक मतलब हर व्यक्ति के औसत आय को prativyakti aay कहते हैं। सिंपल सा है, किसी भी देश या राष्ट्र के प्रत्येक व्यक्ति का जो औसत आय होता है उसी को हम लोग prativyakti aay कहेंगे। अब ये औसत आय क्या होता है? आय का मतलब तो इनकम होता है, कमाई होता है, लेकिन औसत आय क्या होता है इसको समझिए। देखिए, किसी व्यक्ति का यदि इनकम यानी कमाई आपका मान के चलिए पाँच हजार रुपया है, हो सकता है किसी का, किसी दूसरे व्यक्ति का सात हजार रुपया है, तो यहाँ पे दोनों व्यक्ति का इनकम जो है, आय अलग-अलग है। यदि हम इसका औसत निकालेंगे तो इन दोनों को जोड़ करके, क्योंकि दो व्यक्ति है तो दो से भाग लगा देंगे, तो यहाँ कितना होगा, दोनों को जोड़ेंगे ऊपर में तो हो जाएगा बारह हजार और दो से भाग लगाएंगे तो हो जाएगा छः हजार। यानी यहाँ पे ये दोनों व्यक्ति का जो औसत आय है वो छः हजार रुपया हो जाता है। यानी औसत आय को निकालने के लिए टोटल आय को, यानी देश का जो टोटल आय है उसमें देश के जितने भी जनसंख्या है पूरे जनसंख्या से हम भाग लगा देते हैं। तो उसी को आगे में कहा गया कि राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय का मतलब राष्ट्र का आय, देश का आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे prativyakti aay कहते हैं। यानी यदि हम राष्ट्रीय आय में, राष्ट्रीय आय में देश की जनसंख्या से भाग लगा दें तो राष्ट्रीय आय में देश की जनसंख्या से भाग देने पर जो भी हमें प्राप्त होगा उसी को हम बोलते हैं prativyakti aay. क्लियर है कि हमें राष्ट्रीय आय में देश की जनसंख्या से क्या देना पड़ता है, भाग देना पड़ता है। जो बचता है, जो भागफल बचता है उसी को prativyakti aay कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं।
देखिए, विकसित देशों का प्रति व्यक्ति आय अधिक, जबकि विकासशील देशों का प्रति व्यक्ति आय कम होता है। देखिए, एक बात तो स्पष्ट आप जानते हैं कि जिस देश के व्यक्तियों का प्रति व्यक्ति आय, आय का मतलब इनकम अधिक होगा, वह देश क्या होगा? अमीर होगा। अमीर देश को ही हम लोग विकसित देश बोलते हैं। विकसित देश मतलब जो विकास कर चुका है, जो तरक्की कर चुका है, जैसे अमेरिका, जापान, रूस, तो ये विकसित देश हैं और इसके प्रति व्यक्ति आय, प्रत्येक व्यक्ति का जो इनकम है, कमाई है, वो अधिक होता है। वहीं जबकि विकासशील देश जो विकास कर रहे हैं, अभी अमीर नहीं बना है, अभी विकास नहीं कर चुका है, विकास जो कर रहा है, ऐसे देश गरीब होते हैं। तो ऐसे देशों का जो प्रति व्यक्ति आय है वो कम होता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियो उसके लिंक है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।